अंपानी घर घर तेरी सुन सुन भोवे परमगत मेरी सुन सुन भोवे परमगत मेरी तो साहिब केंदे ने जे तुम प्रभूनों नहीं गाया ता तुम धर्ती ते बोच है आप लिये लड़ लाए दर दरवेश से ओ दरवेश है जो गुरू दे दर ते बैठा हुए है एक मनुख ने बहुत चंगी गलाखी कहें लगे तुम अपनी जो दुकान है अपना जो कार खाना है अपने जो फैक्टरी है तो ओधा भूआ ता खोल ग्राख अपने आप याणगे पहला कमता तुम एक करना फिर केंदे ने तुम गुरू दे दरते जाके बैठता हूं रहमत ना फिर अपने आप करेगा तो दरते बैठ दरते बैठ कई दफ़ा की होंदा है कि दरते एक बिखारी वाजां पई मारदा है एक दफ़ा दो दफ़ा तेन दफ़ा ते वाज ओदे करना तक पहुंच गई है मालक दे मन विच सोचदा है अरकोज ता देदा हूं ये ता दीट मन के बैठके ये ता उठदा ही नहीं अखीर विच फिर ओ मालक जानदा है बार और ती जोली विच कुझ न कुझ जरूर बांद है ते स्वाइब कीकां तेने बाणी विच मांगों दान हे प्रभू में तेरे तुँ दान मगणाया पर किस्त्रा डीठ हो ये मांगों ये दान लेणा है पर डीठ हो कि बाओ तेरे दरती बैठा रहा वांगा तेरे दर में कदे चड़ गई नहीं चड़ और इतना देंदा है जेकर तो मंगदा रहा वृथे बैठा रहा पकटि करदा रहा शिमरां करदा रहा नाम दी दात मंंगदा रहा तेरी चोली जरूर बरेगा, वो दर्वेश हो गया, वो खोद ही है भाद भी दर्वेश है 6 amigo बनादे है वो कि भूदी शैंणिशा है तेन भी शैंणिशा बना दादे वो ऐसा नहीं कि तेन शैंणिशा बना देसा जो ए कि भाली हो जाए और कि ₹ मैं छोटी री पंक्तिक पड़ रहा सी कि एक भीखारी के संगन कैंदा है कि मेनु पंज़र पेचाई देने ते ओ की करदा है पंजसो दा नोट करदा है जेविचों तक यंदे ले मौज कर जाके मंगी पंजसी पंजसो रपे दे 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 ते ओ भिखारी की करदा है ओ दे हाथ विच जेड़ा खपर सी ओ खपर ही मालिक नो फटा देंदा करने लगे ओन एतुं रखले यह तेनू कमाएगा मालिक गंदा है अधा हो गई तो पंजसो रपे दे दे ते बदले विच एक काटोरा मेनू दे रहे हैं कि तुँ अपने कोल रख ले तेनु कम आवेगा तो बिखारी कहना है हाँ क्योंकि मैं भी कदे तेरे वंगु धनवान सी कोई पंज मंगदा सी ता मैं पंसो ही देंदा सी ते इस तरह वंड़ियां वंड़ियां ही मैं बिखारी वंड़ गया कुछ भी नहीं पर ले और तो रख लेका पर अपने कोल कहन तो मराद परमातमा इतना वड़ा शैन्शा है कि पूरी मखलूक उन्वंड़ियां रेंदा है पर तिल जितना कटदा नहीं कुछ भी कद तो तर्पी दे विच्चों पानी कड़िया जा रहे है नहीं मुक्या कद तो तर्पी दे विच्चों खने जिकड़िया जा रहे है नहीं मुक्या पेट्रोल कड़िया जा रहे है नहीं मुक्या ते फिर किस्तना बन रहे है जमेन दे थल्ले किस्तना बन रहे है और पानी दे विच्चों जिड़िया पानी आ रहे है कितना निर्मल है ते कितना साफ सुत्र है कितना पवित्र है एक इस तरह साफ हो रही है तो पामन बोल कि ओ मनुक दर्वेश है जो उस मालक दे दर थे बैठ किया भगत कबीर दी थे मैं छोटी जी गल आप जी दे सामने रखाँ कबीर केंदे ने कबीर कैशो कैशो कूकिये ना सोईए असार रात दिवस के कूक ने कबे कि सुने पकार के दे ने तुँ सिमरन तकर तो पकार तकर और पकार कर दियां कर दियां वो पकार तेरी सुनेगा जरूर सुनेगा और एक गलहोर कह देती हूँ किसे ने सवाल पुछ लिया कि जे कितरे पकार नहीं सुने गई और तेरी मौत हो गई फिर की होएगा कभीर साथ जे गलहोर कह देने कह देने ओ भी चंगी कह दे जे कितरे सिम्रन कर दिया संगत कर दिया मेरी माँ तो जान दी है इस तो बड़ी खुशी और की होएगी मोही मरने का चाव है मरो तन हर के द्वार मत हर पूछ है मता हरी पुछलवे की मत हर पूछ है कौन है परा हमारे बार इस जिड़ा मेरे दर ते बैठा एक काउन है लोग करणगे कबीर सी हाथ विच तश्वी सी सतनाम सतनाम जब्दा सी पूरा हो गया करणगे इस तो बड़ी दात होर मेनों की चाहिए जो रब पूछ लवे एक काउन सी ए दिविची बंद कला से लोगी मरी है ए अनन्द लवो ए प्यार लोग जिन्दगी दा एक थां ते ना बैठ जाना की बस मकान बन गया कारोबार चल गया इते तक ना बैठना ते कई दफ़ा में अर्ज करना के सितारों से आगे जहां और भी हैं गुलिस्ता और भी हैं बागवाँ और भी हैं चल के ता देख एक तो एक नजारे मिल देने हैं एक तो एक अलोक एक शक्तियां एक तो एक जल्कियां और ऐसी यां जल्कियां हो सकताए आप जी देविच्चु प्रेमे बैठे हो जोना जिननों ए इलाही जल्किया मिल दियाने संसार न एक वी सुख उदे बरावर नहीं है एक वी सुख और गुष्टा की माफ ए घल में अपने अनुभाव दिवी कर दिया एक वी सुख ऐसा नहीं है जो उस अनुभाव उस जल्की दिन आल उदी बरावरी होए खेर तिन दन जने दी माओ आए सफल से ओ बच्चा जो प्रभूदे नल जुड़के बैठा है कहें दने ओ बालक दन है पर उस तो पहला ओ दी माँ भी दन है ओ दा प्यों भी दन है क्यों क्योंकि कुछ विद्वान पुरुष केंदे ने किड़े मकोडे पैदा करन वाली माँ गुस्था की माफ समझना कीड़े मकोडे तुमराद जिनाद जीवन विच कोई अध्यात्मक शक्ती नहीं है बंदगी नहीं है इमान नहीं है उननों केदे दकीड़े मकोडे केंदे ने रूहे जमीत ऐसी मामा ता बहुत नहीं पर ऐसी मा ज kepada बंदधक पेरा फकीरा नू जनम देनदी हुए केंदे ने बहुत थोड़ी आने मा फिर ओ मामा पूजनीकन, पूजनीकन, दर्ती ते बिल्डिंग बनानी होए, दर्ती पूजी जान दिये पर, पूजी जान दिये, बाईका अरदास कर देने, पूज देने, क्यों पूज देने? कि तेरे उपर एक मंगला महल बन रहे है तेरी इबादत तेरी बूच्या कि सांज दों बीज बीजदा है दर तीनों मत थाटे किदा है नमस्कार करता है और ग्रेस्ट जीवन दे विच जो के एक मर्यादा चली है कि पहला पाट रखना कीरतन कराना अरदास करनी इदा मुख कारण है यह कि इना दा जो ग्रेस्ट जीवन है वो ऐसा होवे जो बच्चेवी होन निरंकार नल जुड़ी होन सहीब केंदे ने धन ओदी माँ धन है तेन धन जणें दी माँ आए सफल से एक छोट ज़े सवाल माँ कह सकती है मेरी हथ विच की है जी बच्चा पगत जणे तुलसी दासी केंदे ने के जननी जने ता पगत जन केंदे ने किसे भगत नू जनम दे नहीं दे सकती किसे भगत नू जनम कोई गल नहीं किसे दानवीर नू जनम दे दानी पुरिश होए नहीं दे सकती जनम किसे दानवीर नो तो शूरिवीर नो जनम दे और जेकर तुम किसे बगत नो भी जनम नहीं दे सकती किसे दानवीर नो भी जनम नहीं दे सकती और किसे शूरिवीर नो भी जनम नहीं दे सकती तो फिर इतनी गल करनी पड़ेगी नहीं ता जननी बाज रहे काहे गवावे नूर फिर ठीक होएगा ऐसे बचे होनी ना तो इतनी एक सवाल एह है मान दकी रोले बीबी पानी अपने पुतर नू जो आशीश देंदी सी ओ समा पाके ओही आशीश दे बोल धन गुरु गुरेंज साविच दर्च हो है फिर गुरु अरजन देव सहीब दी रसना चो चारन हो है मान एग आशीश देंदी सी केड़ी आशीश निमख न बिसरो तुमकों हर हर सदा भजो जग्देश पूता हाँ, इतना दावा क्योंकि मैं इस तरह अर्ज कराँ कि परमातमादा पूरा डेपार्टमेंटी मान देखते विस चीए है दुजा रूप है परमात्मा दा मा तो इस तरह माधी रसना चो निकली हुए आशी पर माधी को उलपगती होने बहुत लाजमी है किसे ने मैंनों सवाल कीता करने लगे ग्यानी दिये भागत प्रेलाद दा जनम होया हर नाकस्ते घर विच एक इस तरह दी कटनव आपने पर वो ए भुल गए कि भागत प्रेलाद दी मा दिन रात प्रभू नाल जुड़ के रहें दी भागत दुरोदी मा जो बच्चे ने एक सवाल कीता सी मा अज मैं पेता दी गोद विच बैठा सी मैंनो उठाल दिता कि तू राणी नहीं इस कर दी ते मा की कर दी पतर में राणी हिया पर मैं पूर्विले जनमा विच पगती नहीं कीती इस गर के मैंनो मान नहीं मिलदा पे बच्चे नू जोड़ना है किस तरह जोड़ रही है हुण बच्चे ने सवाल की था जो पाई साब जी पाई गुरदास सी लिखते ने किस उद्दम ते राज मिले हे माँ मैंनो एक गलदस जी मैंनो राज चईदव होए ता मैं की उद्दम करां मैं की उद्दम करां के दुश्मन ते सब होवन मीता जेड़े-जेड़े मेरे दुश्मन ने ये भी मेरे अपने हो जान, सजन हो जान और मा एवी तक है सकदी सी ते पुतर कोई चंगाज या हत्यार चुकले ते पिता नो भी खतम कर दे ते दुश्मन नो भी खतम कर दे पर नहीं, मा ने की किया रसना चंबोल लिकले, पुतर परे मेशर अराधी है जिद्धू होए बतित पुनीता तुम पाठ करिया कर कि आप जी दे बहुत अच्छे नंबर आणगी तुम बैठ पाठ कर बहुत ही अच्छी सफलता ते नो हासल होवेगी रोज मूलमंतर दपाट करियाकर सिम्रन करियाकर यह बहुत वड़ा पुन है बहुत वड़ा प्रुवकार मावी तन है पितावी तन है सेवके दिने परवदगार अपार अगम बे अंत तूं हे पालनहार तेरा उरला परला बनना लबना बहुत वखा बहुत वखा तुं अगम है तेरे तक गमन करना कठिन है क्योंकि गमन उत्थे वांदा है जित्थे दूरी होए कितना भी दूर होए आप जी जा सकते हो पर जिड़ा दूर ही ना होए उत्थे फिर यात्रा दा तो कोई मतलब भी नहीं है वो था जीदे कोली ही बैठा होए अंदर ही बैठा होए जोत है एक उर्जा है बे अंत तुं उस उर्जा दा अंत लेड़ना कहें देने बहुत वखा है जीदा अंत लेलेया जो पकड़ विचा गया उदी फूजा खतम हो जान दी है जीदा अंदाजा लेलेया जीदा तकमीना लेलेया जीदा कूत लेलेया अंदाजा पकड़ विचा गया पूजा खतम हो गई पर शाहिब कहें देने केती दात जाने काउन कूत अर्बी अलफाज है, अंदाजा, तक्मीना, कोथ, कौन जनत है, पर हाँ, जिना पच्छाता सच, चुमा पैर मौँ, है प्रभू, जिना ने सच नो गा लेया, जिना ने सच नो पशान लेया, वस मेरी एही तमन्ना है, मेरी एही तलब है, कि मैंनू उना दे चरना दी खाक चा ही दी है, शेक शादी साइब केंदे सी, कि जे कर आद और अंत दी लीला नू तू देखना चांदा है, समझना चांदा है, तो किसे पीर, फकीर, आउलिये दे चरना दी खाक, दा सुर्मा बना ले, आओ, मत्यते लगा, आओ, नेमर्ता धारन कर, हुन ऐसा संत के थिल भी है, जदो उसी गल कर दे हैं, संत दी, कई दफा त्यान चला जन्दा है, किसे डेरे विच बैठा वेगा संत, किसे गुफा विच बैठा वेगा संत, किसे आश्रम विच बैठा वेगा संत, नहीं, आप जी दे घार विच बैठा हो सकता है, वो आप जी दा पिता हो सकता है, आप अब जी दी मां हो सकती है, अब जी दा पुत्तर हो सकता है, कुछ भी हो सकता है. अक्षर असी पुलकर जान देयां मैं संत नों मिलन वस्थे जा रही है कि पता तेरा पिता ही संत बैठा हुए मां ही संत हुए तेरा भाही संत हुए तेरा पुतर संत हुए उसनों देख और उमर्दत का जा नहीं है क Azerbaijan है कही दफ़ा कह देने यह तह मेरा पुत्तर है नहीं तन करके तेरा पुत्तर हो सकता है मेरा बच्चा मैंनों कहना है जड़ी अलफाज उसने के महरान हो गया वोदी गल सुनके करने के दुनिया दे विच्च थोड़ा और मेरा की संबन्दे बिता दा पुत्तर दा इसनों पहला ना तू मैंनों जानदा सी ना मैतनों जानदा सी जड़ी रब दे कोल जावांगे वोदे ना कोई मैत साथ वांगा ना तुसी मैंनों साथ दोगे तो मैं ओधी गल सुनके एरान हो गया छोटी उमर दे विच ऐसी गल कि ए सम्मदता अपना इसे संसार दाए माता पेता दा क्यों फिर जूट बोली है क्यों फिर तोखा करी जदों सम्मद ही सड़ा इसे लोक दाए मैं अर्ज कर रहा सी पि ऐसे संत जिना देकोल इलाही इबादत है कित्थों लभी याजी हुण जी लभण वास्ते जाओगे लटे जाओगे गुरुनानक साहिब दे दर्दी मर्यादा आ है वो तेरी कोल अपने आँ पाणगे चलके अपने आँ पाणगे तो एक कम कर रोज तो संगत करिया कर और ये परमातमा दा हुकम होंदा है कि संगत विच ओवी आन्देने जिनादा दीवा नहीं जगिया संगत विच ओवी आन्देने जिनादा दीवा जग पे आया ओभी आनदे क्यों उसी मत्था टेक देयां जोड़े खाने थे कि ते ऐसे पुरिष्दा ए जोड़ा होए जोड़ा बक्षिया होए और उदे चरणा दी खाक मत्थे ते लगावा थे कि ते मैं भी बक्षिया जाओ मैं भी क्यों लोग जाके जोड़े खाने वे ते सेवा कर देने पालिश कर देने, साफ कर देने, क्यों कर देने मता कि ते ऐसे पुरिशना जोड़ा होगे बक्षया होगे मेरी भी गल बढ़ जाए जिना पच्छाता सच चूमा पैरवों तेरी पना खुदा है तुम बक्षंदगी ए प्रभू, मैं तेरी पना विचाया मैं तेरी शर्ण विचाया एक छोटा जिया दृष्टान ताप जी दे सामने रखा जदो सुदामा श्री कृष्ण जी माराज दे कोल गयने तो नरुत्म दास लिख़दा है कभी कि देख सुदामा की दीन दशा करुना करके करुना निद्रोए पानी परात को हाथ छुयो नहीं नैनन के जलसों पग धोए अखान देज पानी आ रहे है ओधे नल ओधे पैर दो रहे है होन गुरू और सेवक दा प्रेम देखना सुदामा कहन दा है माराज मैं बहुत गरीब है तो श्री क्रिशन जी माराज क्यों अखां वे चहन जो अगर रहे हैं आओ कह रहे हैं तुम मेरे मितर है इतने दिन तू किती सी मेरे कोल क्यो नहीं आया मैं नो ए दुख है मैं इस करके रो रहे हैं तो मेरे कोल क्यों नहीं आया आप जीनों मैं अर्द करां गुरू दे कोल भी ए पीड़ा है तुसी आंदे क्यों नहीं मेरे कोल क्यों नहीं आंदे तुसी बाहर बाहर दा सफर कर दे रहेंदे हैं तुसी मेरे कोल क्यों नहीं आंदे कई दफ़ा प्रेम दे विच आके मा कहा देंदी पुत्रा नो बच्चे नो तुसी मेरे कोल क्यों नहीं आंदे दादा कह देंदा है अपने बच्चे नों तुछी मेरे कोल क्यों नहीं आंदे कुछ प्रेम देड़ना है कुछ प्रेम लेड़ना है गुरु तो भी कुछ प्रेम लेड़ना है कुछ देड़ना है तो साहिब कहने ने हे प्रभू मैं तेरी पना विचाया तेरी पनाँ खुदाए तू बक्षन दगी तू मेरे गुनावी बक्षेगा मैं तेरी पनावी चाहिए चंगा और तू मंगलकी चाहिए हाओ आप आवी मंगिए कथा दी समाप्ति करने आ जो कुछ इस पावन बोल विच मंगिया गुरु साहिब आप जी दी जोली विच वी पाण शेख फरीद है खैर दी जै बंदगी हे प्रबू हे खुदा बस मैंनो खैर बक्ष मेरी जोली विच बंदगी जो खैर शबद है ये वी अरवी अलफाज खैर मंगता जो जानदा है होके अन्दने खैरात बादे खैरात उन्दने खैरात फिच की होंदा है कि मेरा हक नहीं है मेरा जोर नहीं है खैरात तेरा मन करेता बादे इत्थी एक आलम लिखदा है बहुत प्यारा शेर कि दिल में ना हो जरूरत तो महबत नहीं होती दिल में ना हूँ जरूरत तो महबत नहीं होती खैरात में इतनी बड़ी दौलत नहीं मिलती तेरे दिल वी चीही प्रेम नहीं है तेरे रब तिनों किस तना देगा जरूरत हो वे एक मितर केंदा है मेरा तेरे नाल प्रेम है दूजा केंदा नहीं है किरने लगे फिर कोई गर्ल नहीं रब भी यही कहन दा है मैं प्रेम देढ़ मास्तित ने बैठा तेरी चाहती नहीं है तो दिल में नहो जरूरत तो महबत नहीं होती खेरात में इतनी बड़ी दौलत नहीं मिलती है जरूरत पैदा करो संगत करके जरूरत पैदा करो कथा सुन के गुरु साय रहमतां करन पुलांचप कांदी खीमा वाष की गुरुजी का खालसा वाष गुरुजी की फत्र